तो फ्रेंड्स मोस्ट वेलकम, फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यानी इस तरह के बहुत ही बड़े पैमाने पे इस तरह के पीएफ मेंबर्स हैं जो अपने पीएफ के पैसे का विड्रॉल करते हैं, यानी आप यानी अपने पीएफ के पैसे का क्लेम करते हैं और उनका क्लेम बार बार रिजेक्ट हो जा रहा है। तो चलिए आज की इस वीडियो में हंड्रेड एंड वन परसेंट इसका सोल्यूशन मैं लेकर के आया हूं, यानी जो भी कंडीशन है सारे कंडीशन आज की इस वीडियो में बिल्कुल मैं कवर करने वाला हूं, जिसके वजह से आपका जो भी क्लेम करते हैं, जो भी आप अपने पीएफ के पैसे का विड्रॉल करते हैं, वो क्लेम आपका बार बार रिजेक्ट हो जाता है। तो च-, तो चलिए बने रहिए। और दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल वाले आइकन पर प्रेस जरूर कर दीजिए, ताकि इस तरह का कोई भी इंफॉर्मेशन मैं अपने चैनल पर लेके आता हूं तो उसकी नोटिफिकेशन यानी उसकी जानकारी आपको मिल सके। चलिए फिर
तो दोस्तों यहाँ पे कुछ स्टेटस आप लोगों को यहाँ बिल्कुल मैं दिखा देना चाहता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं जो भी यहाँ पे पीएफ विड्रॉल के लिए क्लेम किया गया था वो यहाँ पे देख सकते हैं क्लेम स्टेटस यहाँ पे रिजेक्टेड शो कर रहा है। और यहाँ पे दूसरा एक स्टेटस देख सकते हैं, दूसरा स्टेटस भी यहाँ पे क्लेम स्टेटस रिजेक्टेड शो कर रहा है। तभी अगर इस तरह से आपका भी, भी अगर क्लेम रिजेक्ट हो जा रहा है, यानी जो भी पीएफ विड्रॉल करने के लिए आप जो क्लेम कर रहे हो बार बार अगर रिजेक्ट हो जा रहा है, क्या है सोल्यूशन यहाँ बिल्कुल मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप, आप लोगों को जानकारी के लिए बिल्कुल मैं यहाँ पे बता दूं कि अब आपका क्लेम रिजेक्ट होने के चांसेस कम है, क्योंकि अब जब भी आप अपने पीएफ के पैसे का विड्रॉल करने जाते हैं, यानी इस तरह से यहाँ पे जैसे ही ऑनलाइन सर्विस पे जाते हैं और इस तरह से पेज खुल के आपके सामने आ जाता है, यहाँ पे आपको बैंक, बैंक अकाउंट आपको अपडेट करने के लिए कहा जाता है। लेकिन अगर आपका कुछ भी मिसमैच है, आपका कुछ भी डेटा अगर मिसमैच है, इस कंडीशन में आप जब भी यहाँ पे ऑनलाइन सर्विस पे क्लिक करेंगे तो, तो यहीं पे आपको बैरियर लग जाएगा, यहीं पे आपको एरर शो करेगा कि आपका जो भी केवाईसी डॉक्यूमेंट है वो रॉन्ग है या फिर आपका कुछ भी मिसमैच है, या फिर इसके बाद भी बहुत बड़े पैमाने पे इस तरह के पीएफ मेंबर्स हैं जिनका क्लेम यानी जो अपने पीएफ के विड्रॉल के लिए क्लेम करते हैं और उनका क्लेम रिजेक्ट हो जा रहा है। तो चलिए क्या है रीजन यहाँ पे बिल्कुल मैं आप लोगों को बताने वाला। दोस्तों इसका रीजन नंबर वन वन ये है कि आप जो भी पासबुक या चेकबुक का कॉपी जो भी आप स्कैन करके जब भी पीएफ विड्रॉल करते हैं, अगर आप अपने पासबुक का कॉपी अगर वहाँ पे स्कैन करके लगाते हैं और उस कंडीशन में आपका पासबुक बैंक के द्वारा अटेस्टेड होना चाहिए, यानी आपके बैंक का स्टाम्प और सिग्नेचर होना चाहिए। अगर आपके पासबुक पर केवल स्टाम्प है, सिग्नेचर नहीं है, इस कंडीशन में भी आपका जो भी पीएफ का क्लेम है वो रिजेक्ट हो जाएगा, इस तरह से रिजेक्टेड हो जाएगा। सेकेंड नंबर यहाँ पे जो भी आप पीएफ विड्रॉल के लिए क्लेम करते हैं अगर वो रिजेक्ट हो जाता है, उसका रीजन ये है कि आप अगर एक यूएन नंबर से यानी एक यूएन नंबर से आप अगर एक बार अपने पीएफ का विड्रॉल कर लेते हैं, ईपीएफओ के अनुसार आपके पास जो भी यूएन नंबर है यानी एक यूएन नंबर से आप एक बार ही फुल एंड फाइनल पैसे का विड्रॉल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हुआ क्या है कि बहुत सारे लोग एक बार अपने उसी यूएन नंबर से अपने पीएफ का फुल एंड फाइनल विड्रॉल कर लिए हैं, लेकिन दूसरी बार भी उनका जो भी पीएफ का पैसा था, दूसरी बार कोई भी उन्होंने ज्वाइन कर लिया, कोई भी कंपनी रीज्वाइन कर लिया और उसी यूएन नंबर में, में उनका पीएफ का कंट्रीब्यूशन फिर से जमा होने लगा, पीएफ आईडी दूसरा दे दिया गया। तो दो, दोस्तों इस कंडीशन में दूसरी बार अगर आप अपने पीएफ का विड्रॉल करने जाएंगे तो इस कंडीशन में आपका जो भी क्लेम है वो रिजेक्ट हो जाएगा। जितनी बार भी आप क्लेम करेंगे वो रिजेक्ट हो जाएगा। इसका रीजन ये है, ईपीएफओ के अनुसार एक यूएन नंबर से एक बार ही आप फुल एंड फाइनल settlement कर सकते हैं, लेकिन उसी यूएन नंबर में अब दूसरा पीएफ अकाउंट आपका ऐड हो गया है। अब उस पीएफ आईडी का आप पैसा निकालने जब भी जाएंगे तो यहाँ पे इस तरह से आपका रिजेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे आपको करना क्या है, इसका सोल्यूशन मैं आप लोगों को बता दूं। इसका सोल्यूशन ये है कि आपने जिस भी बैंक अकाउंट में, यानी जिस भी बैंक अकाउंट में जो भी आपने पीएफ के पैसे का फुल एंड फाइनल विड्रॉल किया है, वो बैंक अकाउंट में अब दोबारा आप अपने पीएफ के पैसे का settlement नहीं करा सकते। यानी दोबारा उस अकाउंट में, यानी दोबारा उस बैंक अकाउंट में आप अपने पैसे का विड्रॉल नहीं कर सकते। इस कंडीशन में आपको करना क्या है, इस कंडीशन में आपको केवाईसी वाले सेक्शन पे आ जाना है। केवाईसी वाले सेक्शन पे यहाँ पे आने के बाद एक फ्रेश आपको दूसरा बैंक अकाउंट खोलना है, या फिर आपके पास ऑलरेडी अगर कोई दूसरा बैंक अकाउंट है तो उस अकाउंट नंबर को यहाँ पे आपको अपडेट करना है। और यहाँ पे दूसरा जैसे ही आप अपना बैंक अकाउंट अपडेट कर देंगे और जब भी वो अप्रूव हो जाएगा, जो भी बैंक डिटेल आप अपडेट करेंगे वो अप्रूव हो जाएगा। उसके बाद आप अपने पीएफ के पैसे का क्लेम करेंगे और 101% जो भी आप क्लेम करेंगे वो 101% आपका सेटल हो जाएगा। इसकी मैं पूरी गारंटी लेता हूं। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको, आपको यहाँ पे केवाईसी वाले सेक्शन पे आ जाना है। केवाईसी वाले सेक्शन पे आने के बाद यहाँ पे बैंक वाला जो आइकन दिख रहा है, बैंक वाले आइकन पे आप क्लिक करेंगे और जो भी नया बैंक अकाउंट आपको यहाँ पे ऐड करना है तो उस बैंक अकाउंट नंबर को account number, confirm account number, IFSC code, ये सारा कुछ डाल के यहाँ पे दूसरा बैंक अकाउंट आपको अपडेट कर लेना है। और, और ये बैंक डिटेल अपडेट होने के बाद आप अपने पीएफ के पैसे का विड्रॉल करेंगे और सक्सेसफुली आपका जो भी पीएफ का क्लेम रिजेक्ट हो रहा है, यानी जो भी आप पीएफ विड्रॉल करने के लिए क्लेम डाल रहे थे, जो रिजेक्ट हो रहा है वो 101% यहाँ पे सेटल हो जाएगा। तो दोस्तों ये जानकारी मैंने बिल्कुल आप लोगों को देने की कोशिश किया, मैं जहाँ तक समझता हूँ बिल्कुल आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए सब्जेक्ट, एक नए एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए आप सभी लोगों को मेरा जय हिंद।